Top 5 Best Laptop for Traveling के लिए तो यार इन 2021 में अगर आप कोई Laptop Search Out करें for Traveling के लिए ये वीडियो मैं especially आपके लिए करहा हूँ तो बात करते हैं सीधा No.5 की तो No.5 की बात करते हैं लेकिन No.5 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाते हूँ मैं जो आपको Laptop बताऊंगा वो दो Categories के लिए बहुत ज़्यादा तगड़े होने वाले हैं सबसे पहले आता बिजिनेस के रिलेटिड दूसरा आता भी ऐज़ा अगर आप बहुत ज़्यादा Traveling बात करते हो आपके लिए मैं बताने वालो के और अगर मैं Laptop की बात करूँ यह दो कलर में देखने को मिलता है Black color में and Silver color में Black color में जाता सूट करता अगर आप उसके और जाना चाते हो आप जा सकते हो अगर आप चल जाते हो वो latest पर सारा है तगड़ा पर सारा Storage की बात करूँ आपको 8 GB RAM मिल जाते है अपको 16 GB तक कर सकते हो प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाती Graphic Card की बात करूँ आपको Integrated Graphic Card मिल जाता Operating System की बातों को Windows 10 मिल जाती प्लस आपको MS Office मिल जाता 2019 version Bantry की बात करूँ आपको 7 hours का Bantry Backup प्रवाइड कर देता Price की बातों को 40,000 के बदेड में HP 14 देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको बता दिया HP 14 के प्लस मैं आपको बता देना चाता हूँ जो specification है पैसें की according देखा जाए आपको सही मिल जाते है लिंक मैंने प्रवाइड किया हूँ अगर आप च्यागूर करना जाते है आप च्यागूर कर सकते है आगे बात करते है नंबर फो की नंबर फो की बात करूँ नंबर फो पर यार मैंने रखिया MI Notebook 14 को अगर इस Laptop की बात करूँ सबसे पहले है 2020 में बहुत लोगों ने पसंद किया बहुत लोगों ने परचेस किया विकाज इसकी बिल्ड क्वाल्टी बहुत सही है ट्रैक पैड बहुत सही है उसके बाद इसका टच पैड भगारा भी आपको अपर मिल जाता है प्लस दिस्प्ले मिल जाती जो की एंटी गिले डिस्प्ले प्रसाइसर की बातों को आई-फाइफ टैंट इन जेवरेशन के साथ मिलता है एंड डिस्टोरेज की बात करूँ आपको 8GB मिल जाती प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती प्लस आपको 65W का फास्ट चार्ड देखने को मिलेगा प्राइस की बात करूँ इस लैप्टप का प्राइस जो आपको 40 1000 के बज़र में देखने को मिल जाएगा तो बही में स्पैसिफिकेशन में आपको बता दिये आपको लैप्टप बहुत पसंद आने वाला लेकिन इसका मानस पांट भी देखने को मिलता है मानस पांट यह देखने को मिलता कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते लेकिन आपको अप्रग्रेट करने का option तक भी नहीं मिलता आपको 12GB तक भी नहीं देखने को मिलता जो कि सच में एक मानस पांट आ जाता है जिसका प्रइज आपको 2,000 देखने को मिला का तो यार लेक्टओ का प्रइज हो जाता है 11th generation भी बहुत अगर i3 के साथ देखने को मिल जाते हैं जो भी आप करना जाते हैं आप कर सकोगे storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते हैं अप गरेड़ आप 12GB तक कर सकते हैं प्लस आपको 256GB SISD देखने को मिल जाते हैं अपको इंटीग्रेटरी ग्राफिक कार मिल जाते हैं प्रेरी हिस्ते की बातों को विंटो टैं मिल जाते हैं MS Office मिल जाते हैं 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का बैंटरी बैकप रवाइड करना देता है प्राइस की बात करूं आपको यह 37000 के बजने में लिनोव व यह भी चीज़ काया देना जाते हैं अगर आपने गीमिंग करने हैं आप इन लैप्टॉप पे इतनी जो स्मूथ लिया वो नहीं कर पाऊगे लेकिन अगर आपने वीडियो आइटिंग करने हैं 1080p अगर आप ट्राइ करना चाते हो आपको 8GB तो मिल जाते हैं लेकिन आपने गेमिंग के लिए नहीं कहा रहा वीकश आपको ग्राफिक कर इतना तगड़ा नहीं मिलता आपको इंटीगरेटिव ग्राफिक कर मिलता है और कोई भी रीजन नहीं है आँगे बात करते हैं नंबर टू की बात करो नंबर टू पर यार मैंने रखिया असूस वेबुक आपको बता देता हूं तो डिस्प्ले की बात उनको 50.16 इस क्या आपको फुलस्टी डिस्प्ले मिल ज्यूका है जो कि सीर्फ्रेश के साथ आथा मैं जितने इपको आपको लैप्टॉप बता हूं को सभी में आपको 16 रिफ्रेश के देखने को मिलेगा प्रशाशर की बात तो लेकिन आप RAM को upgrade कर लेना और भी जो smoothly आपका software है वो चलेगा ठीका है प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी graphic card की बात करूँ इसमें भी आपको integrated graphic card मिलता हूँ अगर आपका budget थोड़ा सा भी increase हो जाता है अगर आप 45,000 पे कर सकते हो आप चल जाना number one के और मैं बात करूँ अपको पूरे अपर मिल जाते हैं आपको तगड़ा processor मिल जाएगा 2GB graphic card मिल जागा तो भी अगर आपने as a gaming भी करनी है आप इस laptop पे कर सकते हो अगर आपने video editing करनी है आप कर सकते हो अगर आपने heavy software यूज़ की मैं बात करूँ सबसे पहले display की बात करते हैं आपको 14 inch full HD plus display मिल जाथी जो की IPS panel display processor की बातों को i5 10th generation के साथ देखने को मलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाथी expandable आपको आपको 512GB SSD देखने को मिल जाथी graphic card की बात करूँ आपको Nvidia G4 MX 350 देखने को मिल जाएगा 2GB के training system की बातों को window 10 मिल जाते है battery की बात करूँ आपको 8 hours का battery lack provide कर देता है price की बात करूँ इसका price आपको 45,000 के budget में देखने को मिल जाएगा तो यहार main specification में आपको बता दिये Acer Aspire 5 के भी अभी मैं आपको फिर से repeat कर देता हूँ अगर आप extra pay कर सकते हो आपके लिए profit हो सकता है Acer Aspire 5 अगर आप extra pay नहीं कर सकते हसूस विवबुक Ultra 15 आपके लिए बहुत good deal हो सकते है अगर आपका प्रेड कम है 35,000 अगर आपका प पहले बता दिया Lenovo IdeaPad Slim 3i आपके लिए perfect deal हो सकते है इन 2021 में मैंने बहुत अगर आपको लैप्टाप बता है जो की 40,000 के बज़र में पैसा वसूल लैप्टाप है ठीक है तो आप इनकी और मतलों जो भी आपके बज़र में सैट बैठता है आप उसके और जा सकते हो यार description box में देखने को मिल जाएक उसको और बलना भी मिलते हैं नाक्स वीडियो में नेगरी को साथ टेंक यू